उतराखंड के टनल में जो की हमारे मज़दूर फस गय थे उसी मज़दूरों में से एक मज़दूर जो की हमारे गिजांस गाउं के हैं और मुझफचरपुरजिला के हैं गिजांस गाउं से हैं और इन्होंने किस परकार से 17 दिन वहां गुजारे हैं आई इंसे बाचित करते सबसे पहले आपका शूब नाम दिपक कुमार अच्छा दिपक जी यहां से कब आप गये थे उत्राखंड के लिए मैं मैं 9 मैं के को में वहां पहुंचा हुआ था जी क्या काम करते हैं वहां मैं सर भूमर ऑपरेटर हूं अपरेटर यानि गारी चलाते हैं एक मसिनरी होता है कि टरनल में बहुत ही इंपरेटर होता है उसी का उपरेटर में अंदर आप लोग कितने तारीक हो गया है तो के हम अंदर हम लोग 11 तारीक हो हम लोग का नाइट ड्यूटी था आठ बजे के आसपास लोग अंदर गया हुए थे और यह घटना 12 तारीक को सुब्ह सारे 4-5 ब जैसे घटना 270 के आसपास हुआ सो 270 मीटर पर हम लोग उस टाइम 2300 मीटर पर काम कर रहे थे जो पीछे वरकर लोग थे उनको वह लोग हमको बताने आगे गए तब हम लोगों पता चला जी अचा तो जब आप लोग वहां फस गया तो काफी वहां तो अंधेरा अल्रेडी रहत है नहीं अंधेरा तो ऐसे टनल में रहता है पर लाइट का वहां में वस्ता था जहां पर यह को लेप्स हुआ ना वहां पर इलेक्टिक के बल जो अंदर ग्राउंड किया हुआ था तो लाइट का प्रोब्लम नहीं हुआ हम लोग तो फिर आप लोग का भोजन और फिर यहा 12-15 घंटा तो हम लोग इसी में निकल गए कि बाहर कैसे कॉंटेक्ट किया जाए और हट टरनल में पानी पाइप लाइन के लिए हम दो पाइप रहता है एक एन और एक आउट के लिए तो उसमें एक जाम हो गया था तो उसी के जरी हम लोग बाहर कॉंटेक्ट करने का मतलब रास्ता ढूंड रहे थे और लगबग दो दिन ऐसे ही निकल गया हम लोगों को मतलब खोजने में कैसे कॉंटेक्ट किया जाए फिर बाहर से हम लोगों को पाइप के द्वारा हावा भेजा गया तो पता चला कि नहीं हम लोगों को निकलने के लिए बाहर कोई न कोई है फि इसलिए हम लोगों खाने के लिए मूड़ी काजू किस्मिस हो गया यहीं सब हवा के माध्यां सो लोगों को भेजा जाता था तो फिर आप लोग अपने घर पे भी बात किये हैं सुनने में आया कि आप लोग से बात आपकी ममी पापा का हमेशा होते रहता था तो कैसे बात क दिन का बाद यह प्रोसेस चालू हुआ जब तक जब हमारे पास छेंची का पाइप आ गया फिर उसके पास हमारे पास खाने के लिए रोटी सबजी चावल हो गया फल हो गया ड्राइफ्रूट वगेरा सब लोगों को मिलने लगा लगवा यह 10 दिन के बाद ही चालू हुआ कितने दिन आप रहे हैं टरनल के अंदर लगबक सतरा दिन ऐसे डिवटी लगा के तो 18 दिन तक हम लोग अंदर ही रहें निकलने के बाद कितनी खुशी मिली बहुत खुशी हुआ सर ऐसे तो खुशी पहले ही था जब चेंची का पाइप आ गया तो हमारे फैमली के पास बा था उसी से हम लोग अपना फैमली से भी बात कर पाते वह लोग बाहर से कॉल लगा देते थे लिए रम लोगों के स्पीकर पर डाल के अंदर बात हो जाता था बाहर आने पर बहुत खुशी हुआ हम लोग को हमारे और जिस परकार से वीडियो में हम लोग भी देखते थे कि पर्दानमंतिर से बात कर हैं' मेडिकल्स में मेडिकल होने के बाद कर आया गया सब लोग को साहस को सलाम है अच्छा पूरे मामले में आप लोग को निकालने में सब से जाधा अगर्धानDebolt किसी को देना चाहते हैं किसको देना चाहते हैं सर निकालने में तो ऐसे सब लोग लगा हुआ था गौर्णमेंट का आदमी हो गया या फिर हमारा कंपनी और सब्सक्राइब हो गया और रेड माइनिंग वाले का बहुत-बहुत धन्यवाद उनके द्वारा मतलब अगर जहां सभी मसीनिरी फेल हो गया वहां पर उन लोग द्वारा काफी अच्छा काम किया गया इस वज़े से हम लोग और जल्दी निकल पाए नहीं तो और लेट होता हैं तो कहीं न कहीं मौत को मात दे करके दिपक आज अपने गाउं गिजांस पहुंचे हैं तो वीडियोज को ज्यादा से ज्यादा सेयर करिएगा और आगे तक पहुंचाने का परियास कीजिएगा जैहिंद जैवी है